आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोड करें नमस्कार दोस्तों, प्रशन ही, फोस्फोरस किस रूप में मिट्टी में रहता है तो दोस्तों, हमें बताना है कि फोस्फोरस जो होता है, वह मिट्टी में किस रूप में रहता है, यानि कि पाया जाता है तो दोस्तों जो फासफोरस है ठीक है क्या है फासफोरस ठीक और फासफोरस जो होता है यह एक क्या है दिर्ग मातरिक तत्व है यानि की मेक्रो न्यूट्रियंट है ठीक है इसे क्या कहा जाता है व्रहत पोशक कहा जाता है यानि की पोधों को इसकी अधिक मातरा में आवेशक होती है ठीक है और फॉस्फोरस का मुख्य स्रोथ क्या है चट्टाने ठीक है क्या है चट्टाने जो है वह फॉस्फोरस का मुख्य स्रोथ है ठीक है और फॉस्फोरस जो हता है यह मिट्टी में ठीक है मिट्टी में किसके रूप में रहता है और्थो फॉस्फेट के रूप मे ठीक है ? जिसके रूप में और्थो-phosphate यानि की PO4-3 ठीक है ? यह और्थो-phosphate का सुतर है ठीक है ? और पाधब जो होते हैं वह और्थो-phosphate को ही क्या करते हैं ग्रहन करते हैं म्र collection से तो दोस्तों हमें यहाँ पर निमरीकित चार विकल दिये गए हैं जिसमें पहला दिया गय दूसरा है Phosphorus Oxide तीसरा है Phosphorus Sulfide और छोता है Phosphoric Acid तो दोस्तों अगर हम पहले विकल्प की बात करें यानि कि Ortho Phosphate तो दोस्तों Ortho Phosphate मिट्टी में इसी रूप में पाया जाता है दूसरा है Phosphorus Oxide तो दोस्तों यह विकल्प हमारा गला थे क्योंकि मिट्टी में Phosphorus Oxide के रूप में नहीं पाया जाता है Phosphorus Sulfide इस रूप में भी मिट्टी में Phosphorus नहीं पाया जाता है और जो था दिया का है Phosphoric Acid तो दोस्तों जो नुकलियो टाइड होते हैं ठीके क्या होते हैं न्यूक्लियो टाइड और न्यूक्लियो टाइड में जो फास्फोरस होता है ठीक है क्यों होता है फास्फोरस वहाँ फोस्फोरिक एसिड के रूप में पाया जाता है यानि कि हपाया जाता है फौस्फरिक एसिड न्यूक्लियो टाइड में तो दोस्तौस उपरोग चारो विखल्पों में से Auss फ़ोस्फररस जो होता है मिठ्टी में और्थो फोसफेट के रूप में पाया जाता है अतव पहला विकल्ब हमारे प्रिश्न का सही उत्तर है धिन्यवाद